Ashtavakra को सुनने से पहले ये समझना जरूरी है कि ashtavakra सबके लिए नहीं है। ऐसे लोग जो अभी संसार के सामने हाथ फैलाए खड़े हैं, उनके लिए ashtavakra बिल्कुल नहीं है। ऐसे लोग जो मुट्ठी भींचकर उन सबको पकड़े बैठे हैं जो उनके पास है, ऐसे लोगों के लिए भी ashtavakra नहीं है। ashtavakra उनके लिए नहीं है जिनके लिए मुक्ति के अलावा भी और बहुत कुछ महत्वपूर्ण है। तो ashtavakra को सब सुन भी नहीं पाएंगे। ashtavakra वो नहीं है कि जिनके पास तुम जाओ और कहो कि मेरा काम बनवा देना, मेरा घर बनवा देना, विवाह करवा देना, नौकरी लगवा देना, उनके लिए ashtavakra नहीं है। अब राजा जनक हैं, आते हैं और सामने बैठे हैं 12 साल के ashtavakra, और एक ही प्रश्न सबसे पहले ashtavakra से कहते हैं कि हे प्रभु, ज्ञान प्राप्ति का उपाय क्या है और मेरी मुक्ति कैसे हो, वैराग्य की प्राप्ति कैसे होती है, यह मुझे बताएं प्रभु। कौन है ऐसा जो 12 साल के 8 जगह से टेढ़े शरीर वाले लड़के से ये कह सके कि प्रभु ज्ञान दें? हम तो किसी से पूछने भी जाते हैं तो जानने का इरादा तो हमारा कम होता है, बल्कि उसे गलत सिद्ध करने का, गलत साबित करने का इरादा हमारा ज़्यादा होता है। एक तरफ राजा जनक हैं, तुम्हें क्या लगता है कि राजा जनक को कोई ज्ञान नहीं होगा? ashtavakra से वो मिलने आए ही उस घटना के बाद हैं जब उनके दरबार में शास्त्रार्थ हो रहा था। तो राजा जनक तो कितने ही शास्त्रार्थ में हिस्सा ले चुके थे, तो तुम्हें क्या लगता है कि उनको ज्ञान नहीं था? ज्ञान तो बहुत था, लेकिन वो ज्ञान किस काम का जो तुम्हारा बोझ बन जाए। ज्ञान बहुत इकट्ठा किया लेकिन पाया कुछ नहीं। चाहिए थी मुक्ति और ज्ञान ही बंधन हो गया, वो ज्ञान नहीं। और हम इतने अहंकारी हैं कि दो चार किताबें पढ़ लेंगे, दो चार बातें जान लेंगे तो जानना ही छोड़ देते हैं। ये स्वीकार कर लेते हैं कि सब कुछ जान लिया। तो जो कोई भी ashtavakra के पास इस तरह जाएगा कि पता तो मुझे सब कुछ पहले ही है, इनको भी देख लेते हैं कि इन्होंने क्या कहा, तो वो कुछ नहीं जानेगा। उनके पास जाकर खाली हाथ निराश होकर लौटना पड़ेगा। कबीर साहब कहते हैं, पोथी पढ़ पढ़ जग मुआ पंडित भया ना कोई, ढाई आखर प्रेम का पढ़े सो पंडित होए। पोथी बहुत पढ़ ली, ढेरों ग्रंथ पढ़ लिए, हजारों किताबें पढ़ ली, सारे धर्म को रट डाला और जीवन में कोई प्रेम नहीं। शब्द दोहरा रहे हो, जीवन में कोई रस नहीं। जिस ज्ञान को मुक्ति का साधन बन जाना था उसी में इतने बंध गए हो कि मुस्कुरा भी नहीं सकते। तो पोथी पढ़ लेने से ज्ञान नहीं आता। ज्ञान पा लिया और प्रेम जाना ही नहीं तो किसी काम का वो ज्ञान नहीं। तो राजा जनक पहला ही प्रश्न पूछते हैं कि हे प्रभु, ज्ञान प्राप्ति का उपाय क्या है? कैसे मिलता है वो ज्ञान जो नूतन हो, नवीन हो, जिसमें जानना होता है। जब तक जानने के बीच में अहंकार आएगा तब तक जान नहीं पाओगे। और ऐसा नहीं है कि कोई और तुम्हें बाहर से ज्ञान दे देगा, जानोगे तुम ही। कब? तब जानोगे जब जानने के योग्य हो जाओगे। जो योग्य हो जाता है, योग्य होने की यात्रा में ही वो ज्ञान को उपलब्ध हो जाता है। मुक्ति कैसे हो, वैराग्य की प्राप्ति कैसे हो, ये बताएं। ashtavakra कहते हैं, यदि मुक्ति चाहते हो तो विषयों को विष के समान छोड़ दो और क्षमा, सरलता, दया, संतोष एवं सत्य का अमृत के समान सेवन करो। मुक्ति चाहते हो तो विषयों को विष के समान त्याग दो। ashtavakra विषयों को विष के समान बता रहे हैं। तुम्हें दिख जाए कि जिस गिलास का पानी तुम पीने जा रहे हो, वास्तव में वो पानी है नहीं, वो पानी जैसा दिखने वाला जहर है। क्या तब उस गिलास को तुम उठाना भी चाहोगे, छूना भी चाहोगे? नहीं। तो जो संसार के विषय हैं वह भी विष के समान ही हैं। तुम्हें एक शरीर मिला है और समय सीमित है, और ये समय थोड़ा तुम किसी वस्तु में लगाते हो, थोड़ा किसी वस्तु में लगाते हो और भागते दौड़ते भागते दौड़ते अपने आप को खत्म कर देते हो। और विष क्या है? वो जो तुम्हें खत्म कर दे। लेकिन हर इंसान विष तो नहीं पीता है, फिर भी खत्म तो हो ही जाता है। तो वो किनसे खत्म हो रहा है? इन्हीं संसार के विषयों से। तो ये विषय उसके लिए विष के समान है। ये विषय उसे खाए जाते हैं, अंदर से भी और बाहर से भी। तुम्हारा दुख और कुछ है ही नहीं, बस एक ही है कि तुम विषयों से चिपके हुए हो। तुमने विषयों से अपनी पहचान जोड़ ली है। तुम वस्तुओं को अपना हिस्सा समझने लगे हो। तुम्हारा मैं उनसे जा जाकर चिपका हुआ है। तुम उनसे आसक्त हो। और ध्यान रहे, ashtavakra ये नहीं कह रहे हैं कि कपड़े पहने हैं तो उतार कर फेंक दो, बिस्तर पर सोते हो तो नीचे सोने लग जाओ। नहीं, जब ashtavakra को सुनो, कृष्ण को सुनो, तो उनके जीवन को भी देखो। जब ashtavakra gita राजा जनक को सुनाई जा रही है, उसके बाद ये नहीं हुआ है कि राजा जनक ने राज्य छोड़ दिया और जंगल में रहने लगे सब कुछ छोड़ छाड़ के। तो इसका उल्टा अर्थ मत लगा लेना। यहां पर विषयों के त्याग से क्या तात्पर्य है? उनके प्रति जो आसक्ति है उसे त्याग दो, उससे मुक्त हो जाओ। क्योंकि वस्तु का होना समस्या नहीं है। वस्तु के प्रति जो तुम्हारी आसक्ति है, विषय के प्रति जो तुम्हारी आसक्ति है, वह तुम्हारे लिए समस्या है, वह तुम्हारे लिए बंधन है। संसार के साथ जो तुम्हारा संबंध है, उस संबंध के आधार में समस्या है। तो विषयों के साथ जो संबंध है वो संबंध सम्यक संबंध हो, विषय कहीं तुम्हारा प्राण न बन जाए। तो ashtavakra कहते हैं कि मुक्ति चाहते हो तो विषयों को विष के समान छोड़ दो और क्षमा, सरलता, दया, संतोष एवं सत्य का अमृत के समान सेवन करो। अमृत माने विष वो जो तुम्हें खत्म करता है और अमृत वो जो तुम्हें अमर कर देता है। तो क्षमा, सरलता, दया, संतोष और सत्य का अमृत के समान सेवन करो। वो ये नहीं कह रहे हैं कि विषयों को त्याग दोगे तो ये सब तुम्हें उपलब्ध हो जाएंगे। वो कह रहे हैं इनका सेवन करो, चुनाव है तुम्हारे पास, क्षमाशील हो जाओ, सरल हो जाओ, संतुष्ट हो जाओ। तो क्षमा से तात्पर्य क्या है यहां उनका? आसमान की तरह हो जाओ। आसमान में तुम पत्थर मारोगे तो क्या उसे चोट लगेगी? मुक्त व्यक्ति आसमान की भांति होता है, उसको चोट पहुंचाना वैसे ही है जैसे आसमान में पत्थर मारकर आसमान से पूछना कि कहीं चोट तो नहीं लगी। ऐसे हो जाओ संसार के लिए, क्योंकि मुक्त व्यक्ति को यह संसार छेड़ता बहुत है और यदि तुम क्षमाशील ना हुए तो उलझ जाओगे। कहते हैं कि बुद्ध कहीं से गुजर रहे थे, अब कोई व्यक्ति उनको खूब गालियां दे रहा है, बुद्ध सुन रहे हैं, मुस्कुराते हैं और चल देते हैं। पास में ही कुछ लोग खड़े थे, पूछते हैं कि उसने इतनी गालियां दी और आपने कुछ कहा नहीं। तो बुद्ध कहते हैं शायद कुछ होगा उनके पास, फल वगैरह। तो कहते हैं कि तुम ये जो फल लेकर आए हो, अगर ये फल मैं स्वीकार ना करूं तो ये फल कहाँ होंगे? तो लोग कहते हैं कि ये हमारे ही पास रहेंगे।
तो बुद्ध भी यही कहते हैं कि उसने गालियां दी, किंतु मैंने उसकी गालियों को स्वीकार नहीं किया, मुझ तक उसकी गालियां पहुंची ही नहीं। उसने चाहा था कि वो मुझे चोट पहुंचाए, किंतु चोट मुझे पहुंची नहीं। उसने चाहा था कि वो मुझे आहत करे, किंतु उसके शब्द कान तक तो पहुंचे, मुझ तक नहीं पहुंचे। वो शरीर को छू गए, मुझ तक नहीं पहुंचे। तो ashtavakra कहते हैं क्षमाशील हो जाओ। मुक्त होने के लिए, वैरागी होने के लिए, ज्ञान के लिए क्षमा आवश्यक है। हम तो त्याग देते हैं, विषयों से मुक्त होते हैं तो हमें अफसोस होता है। हम तो कहकर बताते हैं कि देखो हमने सत्य की खातिर, मुक्ति की खातिर कितना कुछ त्यागा है। बहुत सुनते होंगे तुम लोग, कहते हैं जो बड़े अभी मंचों पर बैठ जाते हैं, कई लोग कहते हैं कि मैंने ये छोड़ा, मैंने ये त्यागा, मैंने ऐसा किया, मैंने वैसा किया। और कहने में कोई समस्या नहीं है, पर उनकी नीयत होती है ये बताने की कि देखो मैंने कितना कुछ त्यागा इसके लिए, और वो इस बात को बड़ा महत्व दे रहे होते हैं। इसका अर्थ क्या है? इसका अर्थ यह है कि तुम अभी मुक्त हुए नहीं, क्योंकि मुक्ति से ज्यादा महत्व तुम उन चीजों को दे रहे हो जो तुमने मुक्ति के हेतु छोड़ा है, त्यागा है। अब यदि वो विषय तुम्हारे लिए महत्वपूर्ण है तो तुम मुक्त हुए नहीं। तो विषयों का त्याग हो, उनके प्रति अनासक्ति हो, किंतु अफसोस ना हो और क्षमा हो। फिर कहते हैं सरलता। सरलता के साथ एक और शब्द ईमानदारी भी याद रखना। हमें पता है कुछ बातें होती हैं हमें स्पष्ट हो जाती है, किंतु फिर भी हम बहाने बनाते हैं। बहुत अधिक ज्ञान प्राप्त कर लेना जरूरी नहीं होता है। बहुत थोड़ा भी अगर पाया है और जाना है तो उसको जीवन में उतार लेना आवश्यक होता है। तुम पोथी पढ़ पढ़ के ढेर लगा लो, पोथी पढ़ पढ़ जगमुआ, पर उसको गहा नहीं, उसको जिया नहीं, जीवन में वो उतरा नहीं, तो किस काम का। तो ashtavakra कहते हैं सरल हो जाओ, जो है सामने उसको सीधा देखो, साफ देखो, कोई बहानेबाजी नहीं, कोई घुमाव फिराव नहीं। घर जाने के लिए यदि रास्ता सीधा है तो लंबे घूमकर मत जाओ, क्योंकि मुक्ति समय और स्थान से परे होती है। जो भी कर रहे हो, जो भी सामने है, उसको साफ देखो, उसमें बेईमानी मत करो। नचिकेता अपने पिता को देखते हैं कि पिता जो दान दे रहे हैं जिन गायों का, वो गायें उपयोगी है नहीं। तो नचिकेता सीधा सवाल करते हैं। अब नचिकेता सरल, कोई पूर्वाग्रह नहीं, कोई मान्यता नहीं, कोई धारणा नहीं, कोई छवि नहीं। जो सामने है सो है। सामने कोई कुछ कह रहा है और बात साफ साफ दिखाई दे रही है कि क्या कह रहा है, तो अब ये मत देखो कि कहने वाला कौन है। बात यदि सही है, समझ आ गई है तो स्वीकार कर लो, जांच लो, परख लो, स्वीकार कर लो। और बात साफ साफ दिख रही है कि व्यर्थ है, झूठी है, तो मन में ये भ्रम मत पालो कि शायद सही हो सकती है। किसी से कुछ कहना हो तो ज्यादा घुमाओ फिराओ मत, सीधे सीधे कह दो कि ये बात है। तो ashtavakra कह रहे हैं सरल हो जाओ, क्योंकि समस्या तुम्हारी इसी में है कि तुम बहुत जटिल हो, बहुत उलझे हुए हो। अब राजा जनक ने कुछ नहीं कहा, सीधे सवाल किए, mukti kaise milegi, ज्ञान कैसे उपलब्ध होगा, वैराग्य कैसे होगा। वो ये नहीं कह रहे हैं कि मेरा राज्य भी है, राज्य भी चलाना है, उनको कौन संभालेगा, तो ऐसा मार्ग दिखाओ कि मैं मुक्ति भी पालूं और ये भी कर लूं। नहीं, वो कह रहे हैं आप बताइए मुक्ति का मार्ग क्या है, कैसे मिलेगी मुक्ति। वो ये नहीं कह रहे हैं कुछ छोड़ना तो नहीं पड़ेगा, कुछ त्यागना तो नहीं पड़ेगा। वो कह रहे हैं बताइए वैराग्य की प्राप्ति कैसे होती है। तो ashtavakra कह रहे हैं सरल हो जाओ बस। फिर कहते हैं दया का अमृत के समान सेवन करो। क्या तुमने कभी देखा है कि कोई गरीब व्यक्ति किसी गरीब के प्रति दया दिखा रहा हो? क्या तुमने देखा है कि कोई भिखारी किसी भिखारी के प्रति दया दिखा रहा हो? गरीब को गरीब पर दया नहीं आती। दया तो वही दिखा पाता है जो बड़ा हो, उससे बड़ा हो जिस पर दया आ रही है। जिसकी खुद की स्थिति अभी दयनीय हो, वो क्या किसी पर दया दिखाएगा? तो ashtavakra क्या कह रहे हैं कि तुम इतने बड़े हो कि दया तुम में होनी चाहिए, तुम छोटे नहीं हो। जो ज्ञान को उपलब्ध हुआ व्यक्ति है, जो बोध को उपलब्ध हुआ है, उसको दुनिया ने बहुत गालियां दी है, बहुत पत्थर मारे हैं, अपमानित किया है। चाहे वो बुद्ध हो, चाहे कबीर हो, चाहे मीराबाई हो, चाहे जीसस हो, चाहे महावीर हो, कोई भी हो, सबको इस संसार ने बहुत सताया है, बहुत परेशान किया है, किंतु फिर भी वो इनका भला करने से पीछे नहीं हटे। जब ये दुनिया उन्हें पत्थर मारती थी तो उनको इन पर दया आती थी। वो दया क्यों आती थी? वो दया इसलिए आती थी कि संसार उन्हें पत्थर तो मार रहा है, किंतु अपने अज्ञान के कारण। एक बात जान लेना, इस संसार में बुरा कोई व्यक्ति जानबूझकर नहीं करता है।
इस संसार में दुख का कोई और कारण नहीं है। इन दोनों में एक ही बात है, ज्ञान। ज्ञान का अभाव ही दुख है। और कोई भी व्यक्ति चाहे कितना ही बुरा काम क्यों नहीं कर रहा है, वो उसके अज्ञान का ही परिणाम है। क्योंकि हर व्यक्ति चाहता अंततः उसी एक को है, उसे संतुष्टि कह दो, शांति कह दो, प्रेम कह दो, मुक्ति कह दो, चाहता हर व्यक्ति वही है। किंतु अपने अज्ञान के कारण उसे लगता है कि कोई गलत काम करके उसे वो मिल जाना है। और जो बोध को उपलब्ध व्यक्ति है वो ये बात जानता है कि बस इसका अज्ञान है जो इसे मजबूर कर रहा है पत्थर मारने पर। तो तुम में दया होनी चाहिए। जब दया होगी तो अंगुलीमाल पर भी तुम्हें दया आएगी, तब संसार के राज तुम्हारे सामने खुलने लगेंगे। और फिर कहते हैं कि संतोष का अमृत के समान सेवन करो। अगर तुम संतुष्ट नहीं हो तो संसार से तुम्हारा संबंध हमेशा कुछ ना कुछ पाने के लिए ही होगा। यदि तुम अभी संसार के सामने हाथ फैलाए ही खड़े हुए हो तो तुम मुक्त ना हो सकोगे। जिसका संबंध अभी संसार से ऐसा ही है कि कुछ पालूं, तो वो मुक्त ना हो सकेगा। तो संतुष्ट होने के लिए तुम्हें यह जानना जरूरी है कि तुम स्वयं को पूर्ण जानो। जो अपूर्ण है उसमें कामना होगी, वो असंतुष्ट होगा। तो ashtavakra कह रहे हैं कि तुम पूर्ण हो, स्वयं को पूर्ण जानो। तुम्हारे पास कोई कमी नहीं है, तुम्हारे पास तो जो है वो भी ज्यादा है। फिर असंतोष किस बात का? खोलो आंखें और देखो खुद को, क्या कमी है तुम्हारे पास। और फिर कहते हैं कि सत्य का अमृत के समान सेवन करो। देखो, आंख खोलो और देखो इस संसार को, क्या तुम्हें कुछ दिख रहा है जो सदा है? यहां तो पल में इंसान होता है और पल में वही राक्षस हो जाता है। यहां हर इंसान के दर्जनों चेहरे हैं। यहां तो सब कुछ मृग मरीचिका के समान है, दिखाई कुछ और देता है और होता कुछ और है। दूर से देखो तो सुख दिखाई देता है और पास जाओ तो वही दुख हो जाता है। यहां तो सब कुछ दूर के ढोल सुहावने लागे उसके समान है। जब तक कुछ पाया नहीं तब तक उसकी मांग रहती है, उसके लिए दौड़ते हैं, परेशान होते हैं, और जब मिल जाता है तो वही खालीपन बचा रह जाता है और फिर नई दौड़ चालू हो जाती है। जब साफ साफ इस तरह संसार को देखते हो कि यहाँ सत्य जैसा कुछ दिखाई नहीं देता तो वैराग्य उत्पन्न होता है। फिर तुम संसार के सामने हाथ फैलाना बंद कर देते हो और जो तुमने इकट्ठा कर रखा है वो भी तो संसार से ही आया है, संसार का ही है, तो फिर तुम्हें उसके छिन जाने का भी भय नहीं होता।
जहां संसार से कुछ पाकर के संतुष्ट होने की आकांक्षा नहीं होती और जो कुछ पकड़ रखा है उसके छिन जाने का भय नहीं होता, वहां वैराग्य उत्पन्न होता है। और जब बेपरवाही जीवन में आ जाती है तो वह बेपरवाही ही तुम्हारी मुक्ति है। इस तरह से ashtavakra और जनक संवाद की शुरुआत होती है। अब धीरे धीरे इसमें हम और आगे बढ़ेंगे।